आज, आज हम बात करने जा रहे हैं moment of Inertia. <clears throat> जरा इस वर्ड में एक वर्ड पकड़िए जो कि आप पहले से जानते हैं, इनर्शिया। इनर्शिया क्या बताई गई थी? इनर्शिया में अगर सिंपल भाषा में आपसे पूछा जाए व्हाट इज इनर्शिया, तो आप क्या कहेंगे? हाँ, मतलब बॉडी अपनी पोजीशन चेंज करने में एनेबल है। The inability of the body to change its position either the state of rest और state of uniform motion without any external force. यही तो होता है ना सिंपल सी भाषा में। तो अब यहां पर इनर्शिया होगी, लेकिन वो किस केस में होगी? मोमेंट का मतलब अगर कोई बॉडी किसी ऑर्बिट के चारों ओर या किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है, बॉडी के बारे में बात मैं कर रहा हूं, है ना, अगर कोई बॉडी रोटेशनल मोशन कर रही है तो इसके हिसाब से वो रोटेशन करती रहेगी, करती रहेगी जब तक कि उसको रोका ना जाए, और वो तब तक रोटेशन नहीं करेगी, नहीं करेगी, नहीं करेगी जब तक उसको टोका ना जाए। यानी अगर हम फोर्स लगाएंगे तो वो रोटेशन करेगी, अगर फोर्स और रोटेशन करती हुई body, Arnav ji good evening, हाँ लेट हो गए आप दो मिनट, टाइम का ख्याल रखिए। देखिए हम टाइम की पंक्चुअलिटी पे विशेष ध्यान देते हैं, ठीक है। खैर आज हम बात करने जा रहे हैं moment of Inertia की। अभी हम बता चुके हैं कि इनर्शिया का मतलब होता है कि किसी बॉडी की, अगर कोई बॉडी किस जिस स्टेट में है उसी स्टेट में रहेगी जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना किया जाए। देखिए यहां पर दो प्रकार की डेफिनेशन होती है Physics में, एक तो फिजिकल डेफिनेशन कि Physics कहना क्या चाहती है, और दूसरा एक मैथमेटिकल डेफिनेशन कि मैथमेटिक्स के हिसाब से उसका क्या मतलब निकल रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा कहानी लिख लेते हैं पहले। इसकी फिजिकल डेफिनेशन अगर हम बात करें तो हम कहेंगे अगर बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है तो उस रोटेशन करती हुई बॉडी की इनएबिलिटी, इनएबिलिटी मतलब अक्षमता, बहुत ज्यादा शुद्ध हिंदी तो नहीं हो गई है, अक्षम है वो, सक्षम नहीं है। किसी का नाम सक्षम हो तो अक्षम का उल्टा होता है वो। तो अगर जब तक फोर्स ना लगाया जाए तब तक बॉडी रोटेट करती रहेगी। थोड़ी सी कहानी लिखिएगा, ये डेफिनेशन मैथमेटिकल नहीं है, ये फिजिकल डेफिनेशन मैं बता रहा हूं Physics भाषा में। लिखिए a body rotating, a body rotating, ये moment of Inertia की डेफिनेशन है। Moment of Inertia word का मतलब समझ में आ गया, किसी एक्सिस के चारों ओर घूमती हुई बॉडी को अपनी पोजीशन चेंज करने में, कौन सी पोजीशन, रोटेशन वाली पोजीशन चेंज करने में जो इनेबिलिटी होती है, यानी बिना फोर्स की वो चेंज नहीं कर सकती, वो इनेबिलिटी होती है moment of Inertia, मोमेंट की इनर्शिया। जैसे एक होती रेस्ट की इनर्शिया, एक थी मोशन की इनर्शिया, एक थी डायरेक्शन की इनर्शिया, ये आपने पहले पढ़ा है। तो अब मोमेंट की इनर्शिया है। तो लिखिएगा a body rotating about a given axis, a body rotating about a given axis tends, tends to, tending होता ना, tend, tends, T E N D S, tends to maintain its state of, maintain its state of uniform rotation, uniform rotation unless, unless an external torque, एक सेकंड रुक जाइएगा, हाँ, यूनिफॉर्म मोशन नहीं, यूनिफॉर्म मोशन ना बोलिए, मोशन में गड़बड़ हो जाएगा ना, वो तो रोटेशन बोलिए, यूनिफॉर्म रोटेशन की बात हो रही है यहां पर, मैं मोमेंट की बात कर रहा हूं। Uniform rotation unless an external torque is applied, unless an external torque is applied on it to change its state, to change its state. एक सेकंड जरा इस डेफिनेशन, आपकी आवाज बहुत धीमे आ रही है, वो तो फर्स्ट लॉ है ही है, इनर्शिया वर्ड से ही मालूम है न्यूटन साहब हैं यहां पर, लेकिन हमने थोड़ा न्यूटन को किनारे कर दिया है। न्यूटन ही का नियम है, बस ये रोटेटिंग बॉडी के लिए है, और रोटेटिंग बॉडी में फोर्स का नाम होता है टॉर्क, सुना है आपको, हमने बताया था। टॉर्क का मतलब वही फोर्स जो बॉडी को रोटेट करे, इसलिए मैंने फोर्स की जगह टॉर्क लिखवाया है, ठीक है। इस डेफिनेशन को दोबारा अपने आप पढ़िए कि अगर कोई बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है तो वो अपनी रोटेशन की स्टेट को नहीं चेंज कर सकती जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए, और उसी फोर्स का रोटेटिंग बॉडी में लगने वाला फोर्स क्या कहलाता है, टॉर्क ना लगाया जाए, ठीक है। तो ये तो Physics की डेफिनेशन हो गई। अब हेडिंग डालिए, ये अलग से डेफिनेशन है, जब हम Moment of Inertia की डेफिनेशन आएगी तो इस डेफिनेशन को आप लिख भी सकते हैं, लेकिन it is not mathematical definition. अब लिखिए moment of Inertia of a particle. पहले पार्टिकल के बारे में बात करने जा रहे हैं। Moment of Inertia of a particle, definition समझने के पहले जरा थोड़ा उसका बैकग्राउंड समझ लीजिएगा, जरा सावधान सुनिएगा ध्यान से। हमने आपको दो पहिए दिए, दो सर्कुलर पहिए दिए। अच्छा एक मिनट और, पहले Moment of Inertia के बारे में बात कर लेते हैं। दो आपको हमने गोले दिए हैं, बॉल दिए हैं, और दोनों को हमने ऐसे लुढ़का दिया है जमीन पे, और एक लुढ़कता हुआ बॉल गया और 10 मीटर जाके रुक गया, एक 20 मीटर जाके रुका, हम वैसे ही बता चुके हैं इनर्शिया में, एक 20 मीटर जाके रुका। दोनों में Moment of Inertia किसकी ज्यादा है, जो 10 पे रुका या जो 20 पे रुका?
सब लोग एग्री हैं इनसे? लुढ़कते हुए बाल की टेंडेंसी थी लुढ़कते रहना, जो लुढ़कता रहे जितनी देर तक उसकी Moment of Inertia ज्यादा, तो जो 20 पे रुका उसकी Moment of Inertia ज्यादा। खैर अब जरा देखिए, हमने कहा moment of Inertia of particle, जरा समझिएगा। हमने आपको दो पहिए दिए हैं, एक हमने पहिया, दोनों के रेडियस सेम है, एक हमने साइकिल का दिया है जिसका मास कम है और एक हमने कार का दिया जिसका मास ज्यादा है। दोनों को लुढ़का दिया हमने ऐसे। अब रास्ते में एक पार्टिकल, छोटे दो पत्थर के टुकड़े हम रख दिए रास्ते में, दोनों में से कौन, अच्छा दोनों के रेडियस सेम थे, दोनों सेम वेलोसिटी से लुढ़क रहे थे, एक भारी था एक हल्का था। <coughs> पत्थर के टुकड़े को कौन आसानी से पार कर सकता है? कार वाला पार कर ले जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब Moment of Inertia मास के प्रोपोर्शनेट होता है। कोई बॉडी जितना ज्यादा, अच्छा पार कर ले जाने का मतलब होता है वो रोटेट करने में ज्यादा सक्षम है, वो उसकी एबिलिटी ज्यादा है, साइकिल वाला पहिया रुक सकता है। तो इसका मतलब मास जिस बॉडी का जितना ज्यादा होगा उसका Moment of Inertia उतना ज्यादा होगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि मोमेंट, अभी लिखिएगा नहीं, कि Moment of Inertia किसी बॉडी के मास के प्रोपोर्शनेट होता है। हैवी मास हैविंग या greater mass having greater moment of Inertia, सही कह रहा हूं। अब दूसरा क्वेश्चन, अब हमने आपको दो पहिए फिर दिए हैं, अब दोनों के मास सेम कर दिए लेकिन रेडियस अलग-अलग कर दिया, एक कम रेडियस लिया एक बड़ी, एक आपकी साइकिल ले ली और एक छोटे भाई की ट्राईसाइकिल ले ली, और दोनों पहियों को एक साथ ऐसे हमने किया, फिर हमने पत्थर का टुकड़ा रास्ते में रखा। अब कौन पहिया उसको पार कर ले जाएगा? यानी कि रेडियस ज्यादा है उस पर डिपेंड करता है, यानी कि moment of Inertia radius of the wheel पर डिपेंड करता है। लेकिन कैसे करता, हमने प्रैक्टिकल किया। हमने क्या किया, एक पहिया लिया, उसका रेडियस 1 लिया और उसको ऐसे लुढ़काया तो देखा वो 1 मीटर जाके रुका। फिर हमने वही वैसा ही पहिया लिया, अब रेडियस 2 लिया, हमने उसको लुढ़काया, हमने देखा वो 4 पे जाके रुका। फिर हमने रेडियस 3 लिया, फिर लुढ़काया, हमने देखा वो 9 पे जाके रुका। तो क्या हम देख रहे हैं कि रेडियस जितना हम बढ़ाते हैं उसके स्क्वायर टाइम उसका Moment of Inertia बढ़ रहा है। तो हमने क्या बताया कि मास पर डिपेंड करता है और स्क्वायर ऑफ द रेडियस पर डिपेंड करता है। समझ में आ गई बात? तो अब अगर हम Moment of Inertia किसी पार्टिकल का लें, मान लिया ये एक एक्सिस ऑफ रोटेशन है और ये कोई पार्टिकल है और ये पार्टिकल इस एक्सिस के चारों ओर ऐसे रोटेट कर रहा है, जैसे पंखा होता है ना, ऐसे ऐसे रोटेट होता है, और ये पार्टिकल इस एक्सिस से मान लिया आर डिस्टेंस पर है और इस पार्टिकल का मास एम है, इस पार्टिकल को हमने रोटेट कर दिया तो ऐसे पार्टिकल रोटेट हो रहा है, तो इसका Moment of Inertia क्या होगा? इसके मास और एक्सिस से इसकी डिस्टेंस के स्क्वायर के प्रोडक्ट के बराबर होगा। समझ में आ गई बात?
क्योंकि हमने प्रैक्टिकली देखा था कोई पार्टिकल जितना ज्यादा मास होता है उसका moment of Inertia उतना ज्यादा होता है, जितनी ज्यादा रेडियस होती है उसका उससे स्क्वायर टाइम्स उसका उसकी वैल्यू ज्यादा होती है। समझ में आ गई बात? तो आप लिखिए moment of Inertia of a particle, लिखिए the moment of Inertia of a particle, the moment of Inertia of a particle is the product of mass of the, मैं पार्टिकल बोल रहा हूं, I am not talking about body. जब मैं बॉडी की बात करूंगा, रिजिड बॉडी की बात करूंगा, तो वहां बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, हम एक छोटा सा पार्टिकल ले रहे हैं। तो the moment of Inertia of the particle is equal to the mass, sorry, is equal to the product of mass, product of mass of the particle and square of its distance from the axis of rotation. ये आपकी है एक्सिस ऑफ रोटेशन। मैं इसको बिल्कुल लाइव डेमोन्स्ट्रेट करने की कोशिश करूंगा, बहुत सावधानी से पढ़िएगा, टफ नहीं है, टेक्निकल चीज है, ध्यान रखिएगा। तो ये तो हो गया moment of Inertia of a particle. अब लिखिएगा, अगली हेडिंग है moment of Inertia of the body, moment of Inertia of the body. ये नोट कर लिया ना, <clears throat> this noted down. Moment of Inertia of body लिखिए या सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स लिखिए। आपको याद होगा पहले क्लास में हमने आपको सिस्टम ऑफ पार्टिकल के बारे में बात किया था। तो आप <clears throat> moment of Inertia of system of particles, system of particles कहिए या आप बॉडी कह दीजिए, बॉडी बोले तो रिजिड बॉडी। देखो ध्यान से, डेफिनेशन आपको क्लियर हो गई है, वही डेफिनेशन दोबारा लिखवानी है। अंतर यह है, जरा देखिए ध्यान से, ये एक बॉडी है, कैसी भी हो सकती है, और ये किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है। तो हमने क्या किया है, इस बॉडी को यहां पर कहीं पर भी ऐसे इसमें छेद कर दिया है और ऐसे इसको इस ये एक्सिस के चारों ओर ऐसे इसको रोटेट कर रहे हैं। तो ये इसका हो गया एक्सिस ऑफ रोटेशन, ये इसका हो गया एक्सिस ऑफ रोटेशन। मैं मान लेता हूं ये पॉइंट है, इसके चारों ओर रोटेट हो रही है, ये लाइन इस पर लाई नहीं कर रही है, ये बॉडी है और ये एक्सिस है इसका, इसके चारों ओर रोटेट करना है। अब इस बॉडी में बहुत सारे मासेस होंगे, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, बहुत सारे होंगे। हमने कहा सपोज ये एम वन मास है, ये एम टू मास है, ये एम थ्री मास है, ये एम फोर मास है। एक्सिस ऑफ रोटेशन से इसकी दूरी मान लेते हैं आर वन है, इसकी दूरी हम मान लेते हैं are to है, इसकी दूरी मान लेते हैं आर थ्री है, इसकी दूरी हम मान लेते हैं आर फोर है।
एक एग्जाम्पल तौर पर हमने चार पार्टिकल लिए हैं। तो अभी हमने कहा पार्टिकल, पार्टिकल बोल रहा हूं, ये एक छोटा सा पार्टिकल है, इसका moment of Inertia M one R one square, इसका M two R two square, इसका M three R three square, और इस सबको सम कर दीजिए तो we get the moment of Inertia of whole body. वही बात हुई तो ये नहीं हुई। तो अब लिखिए थोड़ी सी कहानी, अब बॉडी के बारे में लिखिए, लिखिए the moment of Inertia of rigid body, the moment of Inertia of rigid body या बॉडी, आप क्या जो भी कह सकते हैं। अब आप कहेंगे रिजिड क्यों ले रहे हैं? अरे भाई अगर कोई आपने मान लिया पानी यहां भर दिया होता और उसको आप घुमा रहे होते तो उसके पार्टिकल भाग रहे होते, कोई यहां था भी वहां पहुंच जाता। तो मैं जहां पे जिस पार्टिकल का मास लूंगा वही फिक्स रहना चाहिए ना। तो the moment of Inertia of rigid body about about a fix axis is defined as, is defined as, जो अभी हमने बताया थ्योरी में उसी को मैथमेटिकली लिखवा रहा हूं, is defined as the sum of the product of the sum of the product of the mass of the particles, the mass of the particles या the masses of the particles and the square of the distance from axis of rotation and the square of its distance from axis of rotation. Definition समझ में आ गई जो अभी हमने बताया। अब समझिएगा, अब हमने मान लिया suppose it is a body, हाँ कुछ पूछना है, okay, suppose it is a body and rotating about an axis A B. Suppose, अब लैंग्वेज नहीं लिखवा रहा हूं मैं, जो मैं बोल रहा हूं वही आपको लिखना है जब आप नोट्स बनाएंगे दोबारा। और it it is having so many particles, हमने उन पार्टिकल्स के मास मान लिए एम वन है, दूसरे का एम टू है, एम थ्री है, इस प्रकार से बहुत सारे मासेस हैं। और इन मासेस का एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो डिस्टेंसेस हैं वो आर वन है, are to है, आर थ्री है। तो जब हम moment of Inertia of the body निकालेंगे, बॉडी की बात कर रहा हूं मैं, तो जब हम निकालेंगे moment of Inertia of body, तो देखिए पहले पार्टिकल का moment of Inertia M one R one square इसका हो गया, दूसरे का प्लस कर दिया M two R two square plus M three R three square plus dash dash कर दो, ये पूरी बॉडी का Moment of Inertia निकल आया। तो ये आ गया सिग्मा एम आर स्क्वायर। तो this is the moment of Inertia of whole body.
हाँ वो भी ठीक है, हमने बहुत ज़्यादा उसको मैथमेटिकल नहीं किया है, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, इसलिए आप चाहें तो फिर इसमें ये लिखना पड़ेगा sigma M I R I square I varying from one to N. बहुत हौच पौच नहीं किया, आप sigma, simply sigma M R square लिखिए। समझ में आ गया? अब देखिए ये जो moment of Inertia है ये मास पर डिपेंड करता है, ठीक है, रेडियस पे करता है, आखिर किन किन बातों पर डिपेंड करता है? तो लिखिएगा factors on which moment of Inertia depends. हाँ ठीक ठीक ठीक, क्लियर दिख रहा है ना? ये मत लिखिएगा, ये मत, बहुत ज़्यादा हमने जो है टेक्निकल नहीं लिखा है, सिंपली लिख दिया हमने। <clears throat> अब लिखिए factors on which moment of Inertia depends, यानी moment of Inertia किन किन बातों पर डिपेंड करता है। अब दो चीजें तो हमको दिख रही हैं कि एक तो मास पर डिपेंड करता है, तो नंबर वन लिखिए mass of the body, direct कोई लैंग्वेज नहीं लिखनी, फर्स्ट में लिखिए कि मास ऑफ द बॉडी यानी बॉडी के मास पर डिपेंड करता है। नंबर टू लिखिए size and shape of body, size and shape of body. Size and shape क्यों बोला हमने? आपने फाइव किलो का एक रेक्टेंगुलर बॉक्स लिया, ले रखा है, फाइव किलो का एक बॉल ले लिया है, फाइव किलो का एक पहिया ले लिया है, सबको लुढ़का दीजिए तो सबके लुढ़कने की टेंडेंसी अलग-अलग होगी। वो जो आपका बॉक्स है वो कहो खिसक भी नहीं पाएगा। तो इसका मतलब ये उसके साइज और शेप पर डिपेंड करता है। थर्ड लिखिए डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास, जरा ये, ये जरा सावधानी से लिखिएगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास। मैंने डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास क्यों बोला, जरा सावधान। आपने कभी ट्रेन का पहिया देखा है? <coughs> साइकिल का पहिया तो देखा ही होगा। अब जरा समझिएगा, साइकिल का पहिया मान लिया पांच किलो का है, मान लेते हैं हम पहिए को, साइकिल के पहिए को ये पांच किलो का इस रेडियस में ऐसे बना दिया और हमने पांच किलो पूरा ऐसे ऐसे इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, या यूं कहिए हमने फाइव के जी आयरन लिया उसको सर्कुलर ऐसे एक पहिया बना दिया, जैसे आपकी सीडी होती है ना, सीडी की तरह उसको बना दिया। अब ये साइकिल की, आपकी साइकिल का पहिया है, ठीक है। हमने अपनी साइकिल में क्या किया, पांच किलो का जो पहिया था हमने क्या किया, साढ़े चार किलो उसके सरफेस पे लगा दिया ऐसे, जो जिसको आप रिम कहते हैं, और आधा किलो की ये स्पोक्स लगा दी इसमें, स्पोक्स कहते हैं ना उनको, जो तीलियां लगी होती हैं। तो अब देखिए दोनों पांच किलो के पहिए हैं, दोनों की रेडियस सेम है, सब कुछ सेम है, ये भी रेडियस आर है, और दोनों को लुढ़का दिया। अब बताइए Moment of Inertia किसका ज्यादा होता है, कौन ज्यादा दूर तक लुढ़केगा? अब आप कहेंगे ऐसी साइकिल तो पहिए हमने चलाए नहीं, हमको मालूम नहीं, ये ज्यादा लुढ़केगा, ठीक है, ये ज्यादा लुढ़केगा। तो इसका मतलब अगर आप मास डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और मास ज्यादातर पोर्शन उसके बाउंड्री पर लगाते हैं, यानी ये मास जितना सेंटर से दूर होगा उतना ही Moment of Inertia ज्यादा होगा, यानी वो ज्यादा लुढ़कने की टेंडेंसी रहेगी। समझ में आई बात? क्योंकि साइकिल में पहिया लगाने का मेरा मकसद ही वही है लुढ़काना, कि मैं कम फोर्स लगाऊं ज्यादा लुढ़के, ठीक है। हाँ वो तो, वो तो होना ही चाहिए ना, वो यहां पर ज्यादा कर दोगे यहां कम कर दोगे तो पहिया काहेगा फिर तो। जैसे वो नहीं होता जब कभी टायर में वो फूल आता है, टायर बाहर हवा निकलने लगती है, ठक पक ठक पक करता है वो, तो वो तो यूनिफॉर्म होना चाहिए। अब ये जो स्पोक सिस्टम है ये ट्रेन में लगा नहीं सकता हूं, क्योंकि ट्रेन के पहिए छोटे होते, बहुत हैवी ट्रेन होती है। तो आपने देखा होगा ट्रेन के पहिए में होता सर्कुलर है, बाउंड्री में ज्यादा आयरन होता है, बीच में गड्ढे ऐसे ऐसे होते हैं बीच में। वो क्या चाहते हैं, वो होती स्पोक्स ही हैं, लेकिन वो इतनी पतली अगर स्पोक्स लगाएंगे तो वो तो पहिया धस जाएगा। तो मजबूरी उनकी है मास को ज्यादा ज्यादा उसमें रखना है, लेकिन फिर भी सेंटर पे एक मास कम रहता है और किनारे ज्यादा कर देते हैं, ठीक है। चलिए मास डिस्ट्रीब्यूशन पर भी ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब एक छोटा सा इसका एग्जाम्पल लेता हूं, फ्लाई व्हील। आपने देखा होगा आपका जो इंजन होता है बाइक का, बाइक जब आप स्टार्ट करते हो तो फट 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 करती है ना, क्यों करती है भाई, आवाज क्यों करती है वो? देखिए वो काम कैसे करता है उसका इंजन। आपने देखा होगा बाइक लिखा होता है two ninety C C, one ninety C C, one thousand C C गाड़ी, सीसी लिखा होता है ना, क्यूबिक सेंटीमीटर।
वो, वो तो यूनिट वो, वो तो यूनिट वॉल्यूम की है। तो आपको नहीं लगता कि भाई गाड़ी का यूनिट जो है वॉल्यूम का यूनिट क्यों दिया गया है? अब जरा समझिएगा आपका इंजन काम कैसे करता है। देखो ध्यान से, उसमें एक पिस्टन लगा होता है। मैं समझा moment of Inertia रहा हूं इसलिए मैं यहां पे एक्सप्लेन कर रहा हूं। हीट जब पढ़ेंगे तो वहां फिर इंजन पढ़ाया जाएगा। देखिए जैसे आपका इंजेक्शन की सिरिंज होती है तो वैसे ही इसमें एक पिस्टन होता है, ऐसे जैसे सिरिंज का ऊपर का पार्ट, और उसके अंदर एक ऐसे पिस्टन लगा होता है, ऐसे पिस्टन लगा होता है। ये पिस्टन है। जैसे सिरिंज का अंदर का पार्ट होता है, जब आप सुई में जो है वो भरते हैं उसमें तो ऐसे खींचते हैं ना, तो ये पिस्टन होता है। और यहां पर ऐसे, मैं केवल फ्लाई व्हील समझा रहा हूं इसलिए वो बताना पड़ेगा। यहां पर दो गड्ढे होते हैं, यहां से पेट्रोल का इनपुट होता है, इनपुट फ्यूल का होता है, फ्यूल का इनपुट होता है, और यहां पर जो स्मोक होती है, स्मोक का आउटपुट होता है, और यहां बीच में कहीं पर आपका स्पार्क प्लग होता है, स्पार्क प्लग। देखो ध्यान से होता क्या है, ये जो पिस्टन है ना, ये पिस्टन, इसमें एक रॉड लगा होता है और रॉड का संबंध एक पहिए से होता है, ऐसे ऐसे रॉड इसमें पहिए में जुड़ा होता है। अब बहुत अच्छा डायग्राम तो मैं नहीं बना पाता हूं इसका। अगर रॉड अगर इस पहिए को दबाएगा तो पहिया घूमेगा। आपने कभी आ, किसी दर्जी को कपड़े सिलते तो देखा हो जो पैर से चलाता है मशीन, पैर वाली मशीन जो चलाता है, तो तो अगर ध्यान से देखें कि पैर जहां चलाता है वहां एक पहिया लगा होता है और पहिए में एक रॉड लगी होती है। तो जब वो मशीन चलाता है रॉड चलती है, रॉड की हेल्प से वो पहिया ही चलता है। अब देखो, हाँ ट्रेन में भी होता है, किसमें होता है? अच्छा, हमका प्लेन देखा, प्लेन अंदर देखा नहीं हमने। देखो ध्यान से, सावधान। अब ये काम कैसे करता है, हमें पहिए की काम करना है। जैसे यहां से पेट्रोल आता है, पेट्रोल इसके अंदर भर गया, स्पार्क प्लग क्या करता है, स्पार्क प्लग में चूंकि वहां पर चिंगारी होती है, वो पेट्रोल को जला देता है। पेट्रोल जलता है, फट से आवाज होती है, वही आपकी बाइक और मोटर फट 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 करती है, वो पेट्रोल जलता है। अब देखो जैसे पेट्रोल जलेगा यहां पर तो क्या होगा, पेट्रोल जल गया तो एकदम से हवा भर जाएगी, यानी वो एक्सपेंड हो जाएगा। एक्सपेंड हो जाएगा तो क्या करेगा, वो इस पिस्टन को धक्का मारेगा। जब पिस्टन को धक्का मारेगा तो ये जो रॉड है वो नीचे आएगी, और रॉड जुड़ी है किससे, रॉड जुड़ी है इस पहिए के, रॉड इस पहिए से जुड़ी हुई है। तो जैसे रॉड को धक्का मारेगा, ये रॉड क्या करेगा, इस पहिए को घुमा देगा। यहां तक बात समझ आई?
अब ये पिस्टन नीचे आ गया है, पिस्टन नीचे आ गया है। अब यहां पर क्या बचा है, यहां धुआं बचा हुआ है, लेकिन हम तो चाहते पेट्रोल फिर आवे फिर जले। तो देखिए अब इसको ऊपर कौन ले जाए। अब पहिए का moment of Inertia क्या होता है, पहिया हमेशा घूमते रहना चाहता है, तो पहिया जब इधर आता है तो यही नहीं रुकता है, वो अपनी moment of Inertia की प्रॉपर्टी के कारण वो घूमता रहता है, और घूमने से क्या होता है, ये रॉड ऊपर की ओर धक्का लगाती है और पिस्टन ऊपर चला जाता है। समझ में आई बात? जब पिस्टन ऊपर चला जाएगा तो अब यहां चूंकि धुआं भरा हुआ है तो धुआं यहां से बाहर निकल जाता है, यानी धुआं खत्म, वो आपके साइलेंसर से बाहर निकल गया। अब चूंकि पहिया फिर घूमेगा, पहिया फिर घूमेगा तो ये रॉड फिर नीचे आएगी, पिस्टन फिर नीचे आएगा, यहां से पेट्रोल को सक कर लेगा, पेट्रोल यहां जाएगा और उधर से स्पार्क प्लग फिर जल ही रहा है बार बार, वो फट उसमें चिंगारी हो रही है, यहां फिर पेट्रोल जलेगा, फिर यहां धुआं होगा, फिर एक्सपेंशन होगा, फिर पहिया नीचे आएगा। तो ये पहिया लगातार घूमता रहता है और पिस्टन ऊपर नीचे करता रहता है। समझ में आई बात? पिस्टन जितना नीचे जाएगा, जितना ऊपर जाएगा, वो उसकी कैपेसिटी होती है। इसीलिए आपकी गाड़ी लीटर में लिखी जाती है, एक हजार सीसी की गाड़ी, एक हजार क्यूबिक सेंटीमीटर। समझ में आई उसको लीटर में क्यों लिखा जाता है? तो ये हमें दिखाना, ये फ्लाई व्हील है, फ्लाई व्हील यही काम करता है। यही काम आपकी चक्की में होता है या आपके इंजन में होता है। देखा होगा इंजन आप चलाते हो, एक पहिया होता है, वो पहिया घूमता है, उस पहिए से आप एक पट्टा लगाते हैं दूसरे पहिए में, दूसरा पहिया बड़ा बनाते हैं, तो बड़ा पहिया ज्यादा तेज घूमता है और उससे आप चक्की लगा देते हैं, चक्की चलाते हैं। तो moment of Inertia यहां तक समझ में आ गया। अब ज्यादा उसके डिटेल में हम नहीं जाएंगे क्योंकि ज्यादा एक्सप्लेनेशन से ज्यादा दिक्कत होती है, ठीक है। तो ये इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। एक बहुत टेक्निकल वर्ड है, उसको लिख लीजिएगा, radius of gyration, radius of gyration, radius of gyration, G Y R A T I O N होता है, radius of gyration. बहुत टेक्निकल वर्ड है, इसमें कंफ्यूजन बहुत होता है, पहले समझने की कोशिश करो तब तब मैं लिखवाता हूं। देखो ध्यान से, ये एक बॉडी है, ये किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट हो रही है, इसमें बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, उन सबके moment of Inertia आपने निकाले और आपने कहा उन सबके moment of Inertia निकाल के आपने सबका सम कर दिया और इसका moment of Inertia निकाल लिया। समझ में आई बात?
बोले समझना क्या, वो तो ये फार्मूला लिख दिया आपने। अब मान लेते हैं ये वैल्यू आई 100 केजी मीटर स्क्वायर, यूनिट इसकी क्या होगी, केजी मीटर स्क्वायर। मैं मान लेता हूं कि 100 केजी मीटर स्क्वायर इसकी वैल्यू आई। देखिए ध्यान से, अब हमने क्या किया, इस बॉडी को गला दिया, इस बॉडी को मेल्ट कर दिया और मेल्ट करके एक छोटा सा पार्टिकल बनाया इसका, यानी सब मासेस को एक जगह इकट्ठा कर दिया। अब देखो ध्यान से, हमने पूरा बॉडी को गलाया और एक छोटा सा मास पार्टिकल बना। हमने माना, हमने माना कि यह पूरा मास 1 केजी था। और अब बताओ इस मास को किसी एक्सिस से कितनी दूर रखा जाए कि यह मास जब उसके एक्सिस के चारों ओर घूमे तो moment of Inertia 100 दे। तो साफ-साफ दिख रहा है कि अगर मैं इसको 10 मीटर दूर रख देता तो इसका मोमेंट, इस पार्टिकल के बारे में बात कर रहा हूं क्योंकि अब पूरी बॉडी मेल्ट होकर के एक छोटा सा पार्टिकल बन गया है, उसको हमने 10 मीटर पे रखा और 1 केजी का पूरा पार्टिकल था, तो इसका Moment of Inertia 100 आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। तो ये जो 100 मीटर है, ये जो 10 मीटर है ना, यही radius of gyration है। फिर सुनिएगा, अगर मैंने इसको मेल्ट किया होता और मेल्ट करके ये 10 केजी इसका मास आया होता, अगर ये 10 केजी मास आया होता तो अब बताओ इसको कितनी दूर रखा जाता कि Moment of Inertia 100 आता। तब आप इसको रखते हैं रूट टेन मीटर पे, तो एम हो गया 10, ये हो गया रूट टेन का स्क्वायर, तो 100 आता कि नहीं आता? समझ में आ रही बात? तो हम, हमने क्या बताया, किसी बॉडी का कुछ Moment of Inertia होता है, ठीक है। अगर उस बॉडी को एक पॉइंट मास मान लिया जाए तो वो पॉइंट मास उस एक्सिस से कितनी दूर रखा जाए कि उस पॉइंट मास का Moment of Inertia वही आए जो इस पूरी बॉडी का था, तो वो जो डिस्टेंस है उसी को हम radius of gyration कहते हैं, जिसको कि सेंटर ऑफ मास का कंफ्यूजन करने की गलती स्टूडेंट करता है। ये सेंटर ऑफ मास नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, this is not centre of mass. मैं इसको सेंटर ऑफ मास नहीं कहूंगा, ध्यान रखिएगा। तो डेफिनेशन मैं लिखवाऊंगा, अब लिखिए डेफिनेशन और मेरी कही गई बात को डेफिनेशन से टैली करिए। लिखिए radius of gyration, the radius of gyration of a body, the radius of gyration of a body about its axis of rotation about its axis of rotation may be defined as, may be defined as the distance from the axis of rotation, the distance from the axis of rotation at which, at which distance of rotation at which if the whole mass of the body, if the whole mass of the body were concentrated, whole mass of the body were concentrated, its moment of inertia about the given axis that, that it's sorry concentrated, its moment of inertia about the given axis, its moment of inertia about the given axis would be the same, would be the same, would be the same as with the actual distribution of mass. अभी मैं समझा रहा हूं, as its actual distribution of mass. Definition और हमारी बताई गई बात को लिंक करिए, समझ में आई बात? फिर समझिएगा, देखो ध्यान से। ये एक बॉडी है, इसमें बहुत सारे मासेस हैं। ये M1 मास है, ये M2 मास है, ये M3 मास है, ये M4 है, बहुत ज्यादा नहीं दिखाएंगे, इतना ही ठीक है। M4 मास है, ठीक है। और ये बॉडी किसी एक्सिस AB के चारों ओर ये ऐसे रोटेट हो रही है। आप तो छोटे होंगे तो मेले में देखा होगा, एक पंखे की तरह ऐसे मिलता था गोल गोल, उसको घुमाओ तो खटखट खट के आवाज होती थी जब आप छोटे थे। तो आप मेले जब जाते थे तो मम्मी से कहते थे मम्मी यही लेंगे, तो मम्मी मना करती थी, बोले हम यहीं लेट जाएंगे, हम तो यही लेंगे। मम्मी खरीद देती थी। छोटा सा होता था, ऐसे ऐसे चलाओ खट खट आवाज़ होती थी। फिर आप मेले में लेकर भाई घूमते रहते थे। अभी तो चूंकि बहुत छोटे से ही लोग बड़े हो जाते हैं इसलिए नहीं देखा होगा, हम लोग देखें, पंखा देखे हो ना हाथ वाला। तो मान लिया ये बॉडी ऐसे ऐसे घूम रही है, किसके रेस्पेक्ट में? ए बी के रेस्पेक्ट में। M1 का डिस्टेंस यहां से R1 है, M2 का डिस्टेंस यहां से R2 है, M3 का डिस्टेंस यहां से R3 है, M4 का डिस्टेंस यहां से R4 है। तो अगर मैं AB के रेस्पेक्ट में इस बॉडी का moment of Inertia निकालता हूं, मैं बॉडी बोल रहा हूं, बोले तो बहुत सारे मासेस, तो moment of Inertia निकलेगा M1 R1 square plus M two R two square plus one ऐसे आएगा। तो ये सिग्मा एम आर स्क्वायर आ गया आई, ये इक्वेशन वन हो गई। यहां तक बात तो समझ में आ गई। अब हमने क्या किया, इस बॉडी को पिघलाया और पिघला के हमने इसको एक पार्टिकल बना दिया, एक बॉल बना दिया छोटी सी, यानी और इसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कराया, फिर ए बी के चारों ओर ही रोटेट कराया। अब ये पूरी बॉल यहां रखी हुई है, इसका मास कितना है? एक्चुअली इसका मास जो है ना वो कैपिटल एम है। कैपिटल एम बोले तो M one plus M two plus one, पूरे पार्टिकल का मास मिलाकर के ये कैपिटल एम है। अब मैंने इसको इतनी डिस्टेंस में रखा, इतनी डिस्टेंस पे रखा, कितनी मुझे नहीं मालूम, के डिस्टेंस पे रखा कि इसका moment of Inertia हो गया एम के स्क्वायर, और मैंने कहा ये सेम होना चाहिए as it was in this case. तो then K is called radius of gyration. समझ में आई बात? फिर मैं कह रहा हूं it is not centre of mass. देखो ऐसा, ये बॉडी का सेंटर ऑफ मास कहीं और होगा। अब एक कल्पना करिए, मैं अपनी बॉडी लेता हूं, हम किसी एक्सिस के चारों रोटेट कर रहे हैं, हमारी बॉडी पार्ट्स आप ले लीजिएगा, अलग अलग पार्ट्स के Moment of Inertia निकालिए और उसकी वैल्यू निकाल लिया, निकाल लिया। अब मेरा सेंटर ऑफ मास तो ये मेरी नाभि में है, इसकी दूरी एक्सिस से कुछ और थी। अब आपने हमको गला दिया और गला के एक साठ किलो का पिंड बना दिया, तो उस साठ किलो को नाभि की जगह नहीं रख सकते, कहीं और रखना पड़ेगा, तब जाकर के Moment of Inertia वही निकलेगा जो कि पूरी बॉडी का पहले निकाल रहे थे। तो this point is not considered as centre of mass. ठीक है, तो वैल्यू दोनों से सेम निकलेगी, ये अलग की बात है। इसको के से लिखते हैं। सो हम ये कह सकते हैं कि के की वैल्यू अगर एक और डेफिनेशन लें तो रूट आई अपान एम हो सकता है। तो अगर मुझसे सेंटर ऑफ मास की मैथमेटिकल डेफिनेशन पूछें तो हम कह सकते हैं कि it is equal to the square root of the ratio of moment of inertia to the mass of the body. लेकिन एक्चुअल अगर पूछें कि Physics की भाषा में कि सेंटर की radius of gyration होती क्या है, तो this is the actual definition. समझ में आई बात? इसको लिखिए। इस, इस कंसेप्ट में बहुत बहुत कंफ्यूजन होता है और कुछ बुक्स में लिख दिया जाता है कि it is not considered as the centre of mass. वो क्या लिख देते हैं डायरेक्ट कि सेंटर ऑफ मास नहीं है। नोट करिए इसको। <coughs> यहां से पढ़ने के बाद में कृपया प्रैक्टिस जरूर करना, नया चैप्टर है, नई चीज है, थोड़ा टेक्निकल है, ये बार बार हम कहते हैं, टफ नहीं है, बस ये मैं कहता हूं। लिख लिया? इसकी डेफिनेशन अपने आप लिख लिख लेंगे कि it is the square root of the ratio of moment of inertia to the mass of the whole body. ये लिख सकते हैं, ये मैथमेटिकल डेफिनेशन है और ये Physics की भाषा में समझाया गया है। अब लिखिए theorems of moment of inertia. Moment of inertia की दो थ्योरम दी गई हैं, उन्हें समझ लीजिए। theorems इजी हैं, उनका स्टेटमेंट बहुत लंबा चौड़ा है, तो उन्हें पहले आप समझे तब हम बताएंगे, स्टेटमेंट लिखवाएंगे। Theorems of moment of inertia, तो पहले तो थ्योरम की जरूरत क्या है, पहले ये बाद में बताएंगे, पहले थ्योरम लिखिए फिर हम बताते हैं। नंबर वन लिखिए parallel axis theorem. दो theorems हैं theorems of moment of inertia में। पहली थ्योरम मैं बताता हूं, parallel axis theorem. इसका स्टेटमेंट बड़ा लंबा चौड़ा है, मैं बाद में दिखाता हूं, पर समझ लीजिएगा, सावधान। देखिए moment of Inertia निकालने का तरीका हमने क्या सिखाया, हमने कहा एक पार्टिकल ले लीजिए, एक बॉडी है, उस बॉडी का एक छोटा सा पार्टिकल ले लीजिएगा, उस पार्टिकल का moment of Inertia निकालिएगा, फिर सिग्मा लगा दीजिएगा, पूरी बॉडी का निकल आएगा। समझ में आ गया? अब देखो ये एक बॉडी है, मैं अभी स्टेटमेंट नहीं लिखवा रहा हूं जानबूझ करके। ये एक बॉडी है और ये बॉडी का ये है सेंटर ऑफ मास, ठीक है, और ये एक एक्सिस है ए बी, जिसके ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इसके चारों ओर बॉडी रोटेट कर रही है, और हमने इसके पैरेलल एक एक्सिस खींच रखी है, एक और मान लिया हमने सी डी खींच रखी है, ये ओ मान लो सेंटर, और ये है आपकी एक्सिस जो इसके पैरेलल है। अब आप कहेंगे ये तो चौड़ी दिख रही है, वो पैरेलल है, बोल दिया तो बोल दिया, ये पैरेलल है और सेंटर ऑफ मास से होकर जा रही है, और इसके बीच की कुछ दूरी है जो कि हमेशा फिक्स रहेगी। अच्छा, अब हमने इसका एक पार्टिकल माना, पार्टिकल बोल रहा हूं, बॉडी नहीं बोल रहा हूं, इसका मास हमने एम माना, और हमने कहा सीडी से, सीडी बोले तो जो एक्सिस सेंटर ऑफ मास से होकर जा रही है, इससे इसकी डिस्टेंस स्मॉल आर है। अब बताओ इस पार्टिकल का सीडी के रेस्पेक्ट में moment of Inertia, इस पार्टिकल का, बॉडी नहीं बोल रहा हूं, इस पार्टिकल का सीडी के रेस्पेक्ट में moment of Inertia क्या होगा?
इस पार्टिकल का सीडी के रेस्पेक्ट में एम, हाँ M R square, M R square किसके रेस्पेक्ट में, यानी सीडी बोले तो वो एक्सिस जो सेंटर ऑफ मास से होकर जा रही है। अच्छा, अगर पूरी बॉडी का हम निकालें सीडी के रेस्पेक्ट में तो इसको हम नाम देंगे आई, लेकिन ये कहां से होकर एक्सिस आ रही है, सेंटर ऑफ मास से, इसको लिखेंगे आईसीएम। इसको क्या लिखेंगे हम, आईसीएम। ठीक है, अब बताइए एबी से इस पार्टिकल की डिस्टेंस क्या है, नहीं डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस क्या है, ए प्लस आर। तो अगर मैं एबी के रेस्पेक्ट में कहूंगा तो आप कहेंगे m into A plus R का होल स्क्वायर, और जब पूरी बॉडी का सिग्मा ये एबी के रेस्पेक्ट में हो जाएगा। तो अब, अब प्रूफ करना तो बात की बात है। अब theorems क्या कहती है, theorems कहती है एबी के रेस्पेक्ट में जो सेंटर, जो moment of Inertia होता है आई, वो किसके इक्वल होता है, वो इस एक्सिस के पैरेलल और सेंटर ऑफ मास से होकर जाने वाली एक्सिस के रेस्पेक्ट में moment of Inertia ICM plus उस पूरी बॉडी का मास कैपिटल एम और इन दोनों के बीच की एक्सिस का जो डिस्टेंस होता है उसके स्क्वायर के प्रोडक्ट के बराबर होता है। ये है स्टेटमेंट, अभी हम प्रूफ करने जा रहे हैं। समझ में आया क्या आपको लिखना है? अब मैं लिखवाने जा रहा हूं। उन्होंने क्या कहा, किसी भी एक्सिस, किसी भी बोले तो एबी, किसी भी एक्सिस के रेस्पेक्ट में जो बॉडी का moment of Inertia होता है वो इक्वल होता है उसके सेंटर ऑफ मास से होकर जाने वाली और उस एक्सिस के पैरेलल एक्सिस के रेस्पेक्ट में moment of Inertia प्लस पूरी बॉडी का मास और दोनों एक्सिस के बीच की दूरी के स्क्वायर के प्रोडक्ट के बराबर होता है। मैंने जो कहा ये मैथमेटिकली समझ में आया। अब लिखो स्टेटमेंट, लिखिए the moment of Inertia of a body, the moment of Inertia of a body about any axis, any बोले तो यहां कौन सी एनी है, AB, about any axis is equal to the, is equal to the, is equal to its, दाना लिखिए, is equal to its moment of Inertia, is equal to its moment of Inertia about a parallel axis, about a parallel axis through its center of mass, about its parallel axis through its center of mass प्लस ये प्लस, जहां पर आपने moment of Inertia about any axis लिखा है ना, उसके ब्रैकेट लिख दो आई। जहां लिखा moment of Inertia about any axis, उसमें ब्रैकेट लिख दीजिए आई, अपनी जानकारी के लिए। और जहां पे लिखा है कि about parallel axis through its centre of mass, वहां लिख दो ब्रैकेट में ICM plus the product of the mass of the body plus the product of the mass of the body and the square of the perpendicular distance and the square of the perpendicular distance between two parallel axes, between two parallel axes. ये पॉइंट दिमाग में रखिएगा। इस theorem का स्टेटमेंट मेरी बताई गई बात के हिसाब से समझ में आया? अगर मैंने पहले बता दिया होता तो कंफ्यूजन हो जाता। अब जरा समझिए, मैं प्रूफ करने जा रहा हूं। देखो, हम कहेंगे सपोज एक बॉडी है जो एबी के रेस्पेक्ट में मूव कर रही है और सीडी एक एक्सिस है जो उसके पैरेलल है, ओ से होकर जा रही है, और उसका एक पार्टिकल है, पार्टिकल है not body, उसका मास स्मॉल एम है और यहां से आर डिस्टेंस पर है। ये लैंग्वेज आप लिख लेंगे तो आप लिखेंगे moment of Inertia of particle, language पे ध्यान दीजिए, पार्टिकल बोला है, अबाउट ए बी। अब आई, I dash मानेंगे, अभी लिखिएगा नहीं, रुक जाइएगा। तो ये क्या हो जाएगा, m into A plus R का होल स्क्वायर। ये किसका moment of Inertia निकला है, इस पार्टिकल का निकला है। अब मैं यहां कर देता हूं बॉडी, तो ये क्या हो जाएगा, सिग्मा लिख सकता हूं मैं। <clears throat> Proof tough नहीं है, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत आनंद आएगा, लेकिन ध्यान समझना पड़ेगा। सिग्मा एम, जरा इसको खोलिए, A square plus R square plus two A R, bracket खोल दीजिएगा, sigma M A square plus sigma M R square plus sigma two A R, two sigma M A R, यो एम ए आर ना पढ़िएगा, M A R, M A R लिखा हुआ है, दिख रहा है ना? हाँ, अब जरा देखिएगा, जरा यहां पकड़िए इसको, ए तो कांस्टेंट है, ए स्क्वायर को बाहर कर दो, ये सिग्मा एम हो गया plus sigma M R square हो गया, प्लस यहां पे ए बाहर कर दो, टू ए सिग्मा, ये ए बी अलग कर दो, सिग्मा एम आर, ये लैंग्वेज। अब जरा समझो, ए स्क्वायर ये क्या है, हाँ, sigma M total mass of the body है, तो इसको हम कैपिटल एम लिख सकते हैं। ये सिग्मा एम आर स्क्वायर क्या है अभी बता चुका हूं मैं, ICM, ICM, ICM plus, जरा यहां पे आ जाओ, टू ए, ये सिग्मा एम आर की वैल्यू जीरो होती है। क्यों होती है भाई? सुनिए एक मिनट, ये सेंटर ऑफ मास है, आधे पार्टिकल इधर होंगे, इसके आधे पार्टिकल इधर होंगे, आधे की डिस्टेंस पॉजिटिव होगी, आधे की निगेटिव होगी। तो जब हम इसका moment of Inertia निकाल, जब आप एम इंटू आर करोगे, आर स्क्वायर नहीं है ध्यान रखिएगा, यहां पर आर का स्क्वायर था तो डिस्टेंस जो निगेटिव थी वो भी पॉजिटिव हो गई थी। तो यहां पर जब आर करोगे तो आधे आर पॉजिटिव आधे निगेटिव, आधा मास उधर आधा मास इधर, तो total sigma M R zero हो जाता है। ठीक है, जब हम सेंटर ऑफ मास पढ़ाएंगे फिर इस बात को हम एक्सप्लेन करेंगे तब वहां और समझ में आ जाएगा। तो ये आ गया equal to I C M plus M A square. बात समझ में आई कि नहीं आई? इसका स्टेटमेंट जरा ध्यान से पढ़ लीजिएगा, स्टेटमेंट टफ नहीं है लेकिन बहुत लेंदी है, और चूंकि इंग्लिश में है तो ए, मतलब खैर इंग्लिश तो आपको आती है लेकिन फिर भी वो इंग्लिश में है, ध्यान से पढ़िएगा, नोट करिए इसको। <clears throat> ये है perpendicular axis theorem, sorry parallel axis theorem. ये चैप्टर में कंफ्यूजन ना हो इसलिए थोड़ा धीरे धीरे बताया जा रहा है, वरना दो दिन का था खत्म हो जाता, लेकिन ये अभी एक दिन कम से कम तो चलेगा ही चलेगा। <clears throat> यहां लिख दो, here sigma M is equal to capital M mass of the body, sigma M R square is equal to I C M. और देखिए जो सिग्मा एम आर है ना, इसका नाम जानते हो क्या है? आपने मोमेंट ऑफ फोर्स पढ़ा होगा, तो जब मोमेंट ऑफ फोर्स पढ़ते थे तो फोर्स को आर से डिस्टेंस करते थे, आर से मल्टीप्लाई करते थे। यहां एम को आर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, तो ये मोमेंट ऑफ मास है, मोमेंट ऑफ मास।
इसकी वैल्यू जीरो होती है। जब आप ग्रेजुएशन लेवल में जाएंगे तो वहां पर इसका नाम है ज्योमेट्रिक moment of Inertia, लेकिन वहां हम नहीं बात करेंगे। समझ में आ गया? अब इसकी जरूरत क्या है भाई, लिख लिया ना। अब देखो ये एक रॉड है हमारे पास, ये रॉड का ये सेंटर ऑफ मास है, तो इसके रेस्पेक्ट में मोमेंट कर रही है। अब हम इस रॉड को यहां पर घुमाना चाहते हैं, यहां पर इसको लगा करके ऐसे घुमाना चाहते हैं इसके रेस्पेक्ट में। तो अब हमको तो सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला मालूम है और घुमाना यहां चाहते हैं आप या यहां घुमाना चाहते हैं आप, तो इसका मतलब आपको इसके रेस्पेक्ट में Moment of Inertia निकालनी पड़ेगी, इसलिए हमको इस एक्सिस का हेल्प लेनी पड़ेगी। यानी हमको बॉडी को किसी और एक्सिस के रेस्पेक्ट में घुमाना पड़ सकता है, तो इसलिए फॉर्मूला वहां एप्लीकेबल हो सकता है। ठीक है, अब लिखिए perpendicular axis theorem. Perpendicular axis theorem, <clears throat> पहले इस थ्योरम को मैं मैथमेटिकली समझाऊंगा, फिर मैं स्टेटमेंट लिखवाऊंगा, क्योंकि शुरुआत में स्टेटमेंट निकालने में कंफ्यूजन हो जाता है, समझने के बाद समझ में ज्यादा आता है। <clears throat> इसका स्टेटमेंट समझ लीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा। देखो ध्यान से, सावधान। एक प्लेन लैमिना है, प्लेन लैमिना तो बोले तो एक प्लेन शीट है, ये प्लेन शीट है, ये प्लेन शीट इस एक्सिस चारों रोटेट कर रही है, यानी ये एक्सिस कहां है, ये एक्सिस इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, ये जेड एक्सिस है, ठीक है, और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस इस पर पड़ी हुई है। समझ में आ गया डायग्राम? ये एक प्लेन लैमिना है, एक्स एक्सिस यहां देखो पड़ी हुई है, वाई इस पे पड़ी हुई है और जेड इस पे खड़ी हुई है, और ये इस जेड के रेस्पेक्ट में ऐसे घूम रही है। सही कहा मैंने? अब देखो ये एक प्लेन लैमिना है, आपने अमीबा देखा होगा बायोलॉजी में टेंथ वगैरह में, वो नहीं है ये, ज्यादा टेढ़ा मेढ़ा मत बनाओ, चलेगा ऐसे चलेगा। ये एक प्लेन लैमिना है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। तो मैं जेड ऐसे तो बना नहीं सकता, ये जेड एक्सिस है। बुक में चेंज बना होता है, इधर एक्स बनाते हैं, इधर वाई बनाते हैं, इधर जेड बनाते हैं, बात वही है, जिधर भी बनाना आप चाहें। अब हमने <clears throat> इसका एक पार्टिकल लिया, पार्टिकल लिया पी, जिसका कोऑर्डिनेट था एक्स कामा वाई और इसका मास था एम, पार्टिकल बोल रहा हूं मैं। अब बताओ, ध्यान से बताइए, इस पार्टिकल की एक्स एक्सिस से दूरी कितनी है? <clears throat> वाई है। तो अगर मैं आपसे कहूं इस पार्टिकल का, अ, एक्स के रेस्पेक्ट में Moment of Inertia क्या कहेंगे आप? एक्स के रेस्पेक्ट में, यानी कि एक्स के रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल का moment of Inertia M Y square बोले और बॉडी का बोले तो M sigma M Y square, इसको आई एक्स लिख सकते हैं। अर्णव साहब समझ में आ रही बात? देखो चुप रहने वाले ध्यान दें, अगर कहीं कंफ्यूजन है तो आप बोल सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हम तो आपको दिख रहे होंगे और आप बीच बीच में यहाँ कुछ दिखते रहते हैं, नाम दिखता रहता है, ये मान के चलें समझ में आ रहा होगा। इस पार्टिकल की से की वाई से दूरी क्या है? <clears throat> एक्स। तो अगर मैं इस कहूं इस पार्टिकल की एक्स के रिस्पेक्ट में Moment of Inertia क्या है, वाई के रिस्पेक्ट में बॉडी की, इसको आई वाई लिख सकते हैं। ये जेड एक्सिस है, चिंता न करिए आपके नाक में नहीं लगेगा, ये जेड एक्सिस है और हमने इस जेड एक्सिस से इसकी दूरी मानी है आर। अब बताओ इस पार्टिकल की जेड से दूरी क्या है? तो जेड के रेस्पेक्ट में सिग्मा एम आर स्क्वायर हो सकता है। अच्छा, आर स्क्वायर को आप X square plus Y square लिख सकते हैं, तो आप इसको sigma F X square plus sigma M Y square लिख सकते हैं, तो इसको आप I Y plus I X लिख सकते हैं। यही तो मैं बोल रहा हूं। एक्स एक्सिस इस पे पड़ी है, वाई एक्सिस इस पे पड़ी है, जेड एक्सिस पे खड़ी है और ये पार्टिकल जेड के रेस्पेक्ट में घूम रहा है। समझ में आई बात मैं क्या कह रहा हूं? तो आप क्या कहेंगे? हैं? अरे वो तो हेडिंग है, मतलब मैं Physics की भाषा में क्या कह रहा हूं, मैंने कहा अगर कोई पार्ट, कोई बॉडी, कोई प्लेन लैमिना किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रहा है जो उस पर परपेंडिकुलर है, तो उस पर दो एक्सिस अगर पड़ी हुई हैं उनके Moment of Inertia के सम के बराबर उसका Moment of Inertia होगा। अब लिखो statement, the moment of Inertia, the moment of Inertia of a plane lamina, plane lamina का मतलब प्लेन शीट आप इस कह सकते हैं, plane lamina about an axis, about an axis perpendicular to its plane. तो कौन सी एक्सिस इसके प्लेन के परपेंडिकुलर मानी है आपने? जेड मानी है ना, हाँ, परपेंडिकुलर टू इट्स <coughs> इट्स प्लेन। एक मिनट, <clears throat> perpendicular to its plane, bracket लीजिएगा I Z, <clears throat> bracket लिखिए I Z, is equal to, is equal to the sum of the moment of inertia, the sum of the moment of inertia of the lamina, of the lamina. देखो मैं जो कहना चाहता हूं कि ये बॉडी जेड एक्सिस के रेस्पेक्ट में मूवमेंट कर रही है, तो हम कहेंगे एक ऐसी एक्सिस जो इसके प्लेन के परपेंडिकुलर है उसके रेस्पेक्ट में जो बॉडी का moment of Inertia है वो अदर टू एक्सिस जो इसके परपेंडिकुलर है और उस प्लेन पे लाई कर रही हैं उनके रेस्पेक्ट में moment of Inertia के सम के इक्वल है। ये पहले तो मैथमेटिकली समझ में आ गया। आप लिखिए, द, दोबारा मैं बोल रहा हूं, the moment of inertia of a plane lamina, the moment of inertia of a plane lamina about an axis, about an axis perpendicular to its plane, perpendicular to its plane. तो कौन सी एक्सिस परपेंडिकुलर है? Z। तो ब्रैकेट लीजिएगा I Z, इससे क्लियर हो जाएगा कि आप क्या कहना चाहते हो। Perpendicular to its plane is equal to, is equal to the sum of the moments of inertia, is equal to the sum of the moments of inertia <clears throat> of the lamina, of the lamina about any two, about any two mutually perpendicular axis, mutually perpendicular axis in its own plane. ये दोनों एक्सिस कहां पर हैं? इसके खुद के प्लेन पर हैं, और कैसी हैं? आपस में परपेंडिकुलर हैं। To its own plane and intersecting, and intersecting each other at the point, at the point where the perpendicular axis passes through the lamina. ये बुक में लिखा हुआ है, वही मैं लिखवा रहा हूं, अलग से कुछ नहीं लिखवा रहा हूं, मैंने केवल समझा दिया। <clears throat> Where the perpendicular axis passes through the lamina. देखो इसको आप अपनी भाषा में लिख सकते हैं, हैं?
passes through the lamina. इसको अपनी भाषा में लिख सकते हैं, देखो ध्यान से। अब प्रूफ कर लोगे ना आप अपने आप, प्रूफ तो बता दिया हमने, तो यही आप कर दीजिएगा कि सपोज ये बॉडी है, इसका एक पार्टिकल, उसका मास m है, ये डिस्टेंस x है, ये डिस्टेंस y है, तो आप जब निकालेंगे moment of inertia about z, I Z is equal to sigma M R square, sigma M R square होगा x square plus y square, bracket खोलिएगा sigma M x square plus sigma M y square, तो ये हो जाएगा आई वाई, ये हो जाएगा आई एक्स। अब आप कहेंगे ये जो आपने स्टेटमेंट लिखवाया है थोड़ा सा टफ लग रहा है, बहुत ज्यादा याद करना पड़ेगा, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अगर फिर भी आपको टफ लगे तो आप थोड़ा सा समझिएगा। आप लिखेंगे suppose there is a plane lamina, OZ is the perpendicular axis about which the body is rotating, OX and OY are on the plane, so according to this theorem IZ is equal to IX plus IY, बस चल जाएगा काम। हाँ, बुक में थोड़ा नीचे बना हुआ है, इधर x इधर y ऊपर z है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये theorems समझ में आ गई, ओके। इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए।